हेलो दोस्तों, राधे राधे दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। Dosto aj ki is vedio me हम सीखेंगे excel की फर्स्ट क्लास के बारे में। आज से हम फर्स्ट क्लास excel की स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी ही वीडियो का आपको जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन मिल जाए इसलिए आप बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। दोस्तों हम पहले सीखेंगे excel को हम कैसे ओपन करते हैं, excel की बेसिक जानकारी हम सीखेंगे। देखिए excel को हम दो प्रकार से ओपन कर सकते हैं दोस्तों। पहले हम दबाएंगे विंडो के साथ आर, जैसे ही विंडो के साथ आर दबाएंगे देखिए ऑप्शन आ जाएगा। इसमें हम लिखेंगे excel, E X E L Excel लिखा और हम ओके करेंगे। ठीक है, ओके करते ही हमारे पास ये वर्कबुक खुलाएगी। ठीक, जहाँ पे लिखा हुआ है आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग और नीचे लिखा है ब्लैंक नोटबुक। हमें ब्लैंक नोटबुक सेलेक्ट करना है और इसको ओके कर देना। ओके करते ही देखिए क्या आ जाएगी, वर्कबुक आ जाएगी, पूरी सीट खुल के आ जाएगी। सेकंड जो तरीका है उसको हम विंडो दबाएंगे, विंडो दबाते हैं और उस पर क्या लिख देंगे, excel. excel लिखते देखो ऊपर excel आ रहा है, इसको हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये भी वही सेम खुलेगा। देखो ब्लैंक वर्कबुक, ये ब्लैंक वर्कबुक हम ओके करेंगे और इधर होम, न्यू, ओपन आए, इनको हम बाद में सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, ओके करते हैं। देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा जो ए से लेके बी सी डी जो लिखा हुआ है इनको हम बोलते हैं कॉलम, और जो नीचे इधर नंबर वाइज है ये जो सारा एरिया है इसको ये क्या एक excel की एक ये है वर्कबुक है, मतलब इसको हम बोलते हैं वर्कबुक। ये पूरी सीट है। ठीक है, अब आप देख रहे हैं ए बी सी डी, यहाँ से X F D, X F D तक जो है वो कॉलम है, इसको हम बोलते हैं कॉलम। मतलब ए से लेके एक्स एफ डी तक वो क्या होता है, कॉलम होता है। ठीक है, और जो वन से लेके वन से लेके नीचे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, इनको सब ये क्या है, रो है। आपसे कोई पूछ सकता है excel में कितनी रो होती हैं, तो आप बोल सकते हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो। देखिए जो मैंने सेलेक्ट करी ये क्या है, ये रो है। मैं इसको आप में कलर करके दिखाता हूँ इससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है दोस्तों, ये क्या है, रो है। और ये मैंने जो सेलेक्ट किया ये है कॉलम। कॉलम का कलर जो है वो आप देख रहे हैं ऑरेंज कलर का। रो और जो कॉलम को बीच के मिलके जो बना है उसको हम क्या बोलते हैं, सेल। देखिए जो सेल है इसको भी मैं कलर करता हूँ। देखिए ये क्या हुआ, सेल। अब मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ जिससे आपको याद रहे। देखिए ये क्या है, सेल हो गया। ठीक, और जो उधर वाला है वो है कॉलम। देखिए दोस्तों ये आपको पता चल गया अब सेल किसे कहते हैं और कॉलम किसे कहते हैं। ठीक है, देखो इधर हम लिखेंगे कॉलम और इधर लिखेंगे हम रो। ठीक है, यहाँ पे हम लिखते हैं रो, रो की रो और इधर लिखेंगे हम कितना, कॉलम। हमने लिख दिया। उसके बाद जो हम रो होते हैं देखो रो की जो क्वांटिटी है वो हम लिखेंगे इधर। देखो ये कितनी, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, वही हम ऊपर लिखेंगे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, जिससे आपको याद रहे। कोई आपको पूछ भी सकता है, क्वेश्चन आता है कभी कभी excel में कितनी रो होती हैं। तो ये विंडो टेन है हमारी, इसमें दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होती हैं। आपसे ये भी पूछ सकता है कि कॉलम कितने होते हैं, कॉलम कहाँ से स्टार्ट होता है। कॉलम ए से लेके एक्स एफ डी तक स्टार्ट होता है, A to X F D. देखो आपको दिखाता हूँ मैं, A to X F D, जिससे आपसे क्लियर हो जाए। देखिए क्या है, एक्स एफ डी है दोस्तों, ये हो गया कॉलम। ठीक है, हम आते हैं यहाँ पे लिख देंगे एफ टू दबा के एक्स एफ डी। ठीक है, अब आप ये जो देख रहे हैं इधर जो साइड में आपको दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं जो कि हमारा रो का नंबर आता है कि हमारा जो कर्जर है वो हमने कहाँ पे क्लिक किया है, वो जो हमें शो करता है दोस्तों। ये नंबरिंग हमारी बताता है कि हमने इसको कहाँ पे क्लिक किया। जैसे देखिए हम ऊपर जो फार्मूला बार है, इस बार देखिए मैंने यहाँ पे लिखा तो इसको क्या बोलते हैं, फार्मूला बार। ये जो ऊपर आप देख रहे हैं इसको फार्मूला बार बोलते हैं। मैं कोई भी फार्मूला excel में टाइप करूँगा आपको वो उसमें दिखने लगेगा, ये फार्मूला है और ये उसमें शो होने लगेगा दोस्तों। अगर मैं वहाँ से हट भी जाऊँगा तो फार्मूला उसमें दिखेगा। देख रहे हैं मैंने टोटल कर दिया, टोटल करने के बाद अगर मैं उस पर क्लिक कर रहा हूँ तो उसमें क्या हो रहा है, फार्मूला शो हो रहा है। देखिए सम ब्रैकेट ओपन प्लस, ठीक है। अब हम ऊपर की बात करते हैं तो देखिए insert, page layout, formula, data और रिव्यू <clears throat> और व्यू, इन सबको हम बोलते हैं टैब। तो ये सारे टैब हैं और जो नीचे हैं clipboard, font, alignment, number, styles, ये सारे जो होम हैं उसके ऑप्शन हैं। इन सारे ऑप्शन को हम बारी बारी करके सीखेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इन दो सबको सीखने के बाद हम फर्स्ट क्लास में इसके हम बेसिक सीख रहे हैं, नेक्स्ट क्लास में हम आपको क्लिपबोर्ड के बारे में बताएंगे दोस्तों। ठीक है, ये देख रहे हैं आप नीचे वन सीट है, ये क्लिक मारेंगे क्या होगा, सेकंड सीट आ जाएगी। ठीक है, जैसे हम अभी क्लिक वन सीट किया, सेकंड सीट लेनी है तो हम नीचे सीट टू आ रहा है, सीट टू किया। फाइल पे हम ऑप्शन करेंगे तो उसमें क्या आता है, सबसे पहले होम, होम के बाद न्यू, न्यू, न्यू पे हम क्लिक करेंगे तो हमारी क्या होगी, न्यू सीट ओपन हो जाएगी। एक न्यू पे क्लिक करते हैं हमारी एक देखो आ गया न्यू सीट का option, blank workbook, open. Open का मतलब दोस्तों होता है कि अगर हमें कोई फाइल सेव है तो हम उसको खोल लें। ऐसे ही इन्फॉर्म, सेव, सेव एज। देखो कोई चीज़ अगर हम सेव करेंगे तो सेव में जो पहले से सेव होती है उसको सेव करते हैं कंट्रोल एस की मदद से। सेव एज में हम न्यू फाइल सेव करते हैं। जैसे प्रिंट आ गया, प्रिंट के लिए कंट्रोल पी दबाएंगे और प्रिंट हो जाएगा। ऐसे ही आप देखना शेयर, ये फाइल अगर हमें शेयर करनी है तो शेयर हो जाएगी। एक्सपोर्ट, अगर हमें ये फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करना है तो इसको एक्सपोर्ट आप कर सकते हो पीडीएफ में। ठीक है दोस्तों, देखिए पीडीएफ में अगर हमें बनाना होता है कोई फाइल, ये आ रही क्लोज। जैसे हम क्लोज का ऑप्शन दबाएंगे देखिए क्या हुआ, क्लोज का ऑप्शन आ गया। हमें ये क्लोज नहीं करनी है तो इसलिए मैं क्रॉस मार देता हूँ इस पर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and share. Thanks for.